Hello friends, welcome to my channel Spendwisely. दोस्तों, अक्टूबर में जब Axis Bank ने अपने माई जोन credit card को Lifetime Free ऑफर किया था, तो मैंने भी अपने वाइफ के डॉक्यूमेंट से ये कार्ड अप्लाई किया था वाइफ के नाम पे, बट अनफॉर्चुनेटली वो कार्ड रिजेक्ट हो गया और मुझे वो कार्ड नहीं मिला। और उसके तुरंत बाद मैंने Citibank का रिवॉर्ड्स credit card अप्लाई किया और फॉर्चुनेटली वो कार्ड जो है वो अप्रूव हो गया। दोस्तों, एक टाइम था जब Citibank का credit card लेना Axis Bank के credit card लेने के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा टफ होता था, उसका क्राइटेरिया काफी हाई होता था। बट दोस्तों, आप में से अधिकतर लोगों को ये तो पता ही होगा कि Citibank का इंडिया कंज्यूमर बिजनेस, जिसमें Credit Cards भी शामिल है, वो Axis Bank ने खरीद लिया है और ये डील जो है वो मार्च के एंड में एंड हो जाएगी। और जब से ये डील अनाउंस हुई है तब से Citibank अपने credit card इश्यू करने में बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गया है, बहुत ज्यादा उसको पब्लिसाइज कर रहा है। अब दोस्तों, वो कार्ड मैंने क्यों अप्लाई किया उस पर तो मैं बाद में आता हूं, बट इससे पहले हम लोग दूसरी बातों पर नजर डालते हैं कि जो Citibank के एग्जिस्टिंग Credit Card holders हैं उनका क्या होगा। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये पूछते भी है कि हमारे पास Citibank का credit card है और जब ये Axis Bank में मूव हो जाएगा तब क्या होगा। दोस्तों, एक बात मैं क्लियर कर दूं कि Citibank और Axis Bank का ये जो डील हुआ है ये उनके इंडिया कंज्यूमर बिजनेस का पोर्टफोलियो का डील हुआ है। मतलब Citibank ब्रांड जो है वो Axis Bank के पास नहीं जा रहा है, उनका जो कंज्यूमर बिजनेस है जिसमें कंज्यूमर लोन आते हैं, कंज्यूमर वेल्थ मैनेजमेंट सर्विस आती है, कंज्यूमर बैंक अकाउंट्स आते हैं और credit card का बिजनेस आता है, वो पूरा बिजनेस जो है इंडिया का Citibank का Axis Bank के पास जा रहा है। अब ये जब जाएगा तो Citibank के जितने भी Credit Cards हैं उनका क्या होगा, उसकी जो पॉसिबिलिटीज है वो मैं आपको बताता हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर आप टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हैं तो वहां भी Spendwisely को फॉलो कर सकते हैं। एक और बात दोस्तों, Axis Bank का Indian Oil Credit Card भी अभी Lifetime Free मिल रहा है, बट कुछ लोगों ने लिखा कि हमें वो कार्ड जो है Lifetime Free नहीं मिल रहा है। उसमें एक बात बता दूं दोस्तों, एक पर्टिकुलर जो कैंपेन लिंक्स हैं उनसे अगर आप अप्लाई करते हैं तभी वो कार्ड जो है आपको Lifetime Free मिलेगा। ऐसा एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप जब अप्लाई करेंगे, अपना पूरा डिटेल्स डालेंगे, तब आपको सारे Axis Bank के एलिजिबल कार्ड्स नजर आएंगे। उसमें Indian Oil Credit Card जो है वो भी नजर आएगा और वहां पर आप चेक कर लीजिए, अगर आपको जीरो फी नजर आ रही है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उस लिंक से अप्लाई करने पर जीरो फी जो है वो लोगों को मिल रही है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि credit card कस्टमर जो है Citibank का, उनके लिए क्या-क्या पॉसिबिलिटीज बनती हैं। दोस्तों, कुछ महीनों पहले से Citibank के जो एग्जिस्टिंग Credit Card Customers हैं उनको Citibank ने एक ऑप्शन दिया था, आप उसको अग्री कीजिए अगर आप अपने credit card को Axis Bank में मूव करना चाहते हैं जब ये डील क्लोज हो जाएगा। अगर आप उसको नहीं करना चाहते हैं तो उसमें डिसअग्री का भी एक ऑप्शन था। अब जो लोग डिसअग्री हो जाएंगे उनके लिए तो क्लियर है, क्योंकि Citibank का तो credit card business India में रहेगा नहीं, Axis Bank में वो मूव होना चाहते नहीं है, तो जैसे ये डील क्लोज होगा वो जो credit card है वो बंद कर दिए जाएंगे। अब जिन लोगों ने कंसेंट दिया है Axis Bank में मूव होने का, उनके साथ क्या होगा वो पॉसिबिलिटीज की चर्चा करते हैं। पहली चीज दोस्तों, जिन्होंने वो कंसेंट दिया है उनका जो Citibank का credit card है वो हो जाएगा Axis Bank का, क्योंकि Citibank as a brand India में Credit Cards के लिए नहीं रहेगा। तो जो credit card आपको दिख रहे हैं जिसके ऊपर Citibank लिखा हुआ है, सबसे पहले तो मेरे ख्याल से वो जो फिजिकल कार्ड्स है वो चेंज किए जाएंगे, जिसमें Axis Bank के लोगो और ब्रांडिंग के साथ में जो है नया कार्ड दिया जाएगा। अब बात यह आती है कि जब Citibank का कार्ड जो है वो Axis Bank के ब्रांडिंग के साथ रिप्लेस हो जाएगा तो सिर्फ वो ब्रांडिंग चेंज होगी या जो फीचर्स है वो भी चेंज होंगे। उसमें मुझे दो पॉसिबिलिटीज लगती है। पहली तो ये कि Citibank का जो ओरिजिनल credit card है आपके पास, उसके जो फीचर्स है वो कंटिन्यू रहेंगे, उसमें कोई फेरबदल नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन दोस्तों मुझे ये लगता है कि जो Citibank के एग्जिस्टिंग Customers हैं उनको Axis Bank एक ऑप्शन दे सकता है कि उनके credit card पोर्टफोलियो में जो credit card उनके एलिजिबिलिटी के इक्विवेलेंट है वो कार्ड लेने का ऑप्शन मिल सकता है। और मुझे ये ऑप्शन बहुत ज्यादा लग रहा है क्योंकि Citibank का जो credit card पोर्टफोलियो है उसके कंपैरिजन में उसके आप फीचर्स देखते हैं तो Axis Bank के जो कार्ड्स है वो बहुत बेहतर है, क्योंकि Axis Bank के आप एंट्री लेवल कार्ड देख लीजिए जैसे माइजोन जैसे कार्ड्स है, या फिर कैशबैक कार्ड देख लीजिए Axis Bank का फ्लिपकार्ट कार्ड, Axis Bank का एस कार्ड। मिडिल लेवल के अगर आप कार्ड देखेंगे तो Axis Bank के सेलेक्ट credit card, उस तरह सिग्नेचर और उस तरह इनफाइनाइट credit card, और अगर टॉप लेवल में भी देखेंगे तो Axis Bank का मैग्नस credit card और रिजर्व credit card जो इंडिया के सबसे बेस्ट Credit Cards में से माने जाते हैं। तो जब Axis Bank के पास इतने बेहतरीन Credit Cards का पोर्टफोलियो है तो वो क्यों Citibank के और सात आठ तरह के कार्ड्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करेगा और उसको अननेसेसरीली बढ़ाएगा, क्योंकि उनके जो कार्ड्स है उसके रिप्लेसमेंट में बेहतर credit card उन्हीं टारगेट Customers के लिए Axis Bank के पास ऑलरेडी मौजूद है। तो ये ऑप्शन मिलने के बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं। और दोस्तों अगर ये नहीं भी होता है तो एक बात आपको पता होनी चाहिए कि Axis Bank जो है उसका अगर आपके पास कोई भी एक credit card है तो आप दो और credit card Axis Bank के कस्टमर केयर पे कॉल करके डायरेक्टली बिना किसी केवाईसी के, बिना किसी सिबिल इंक्वायरी के अप्लाई कर सकते हैं, जो आपको डायरेक्टली मिल जाता है। अब जब आपके पास Citibank का कार्ड होगा जो Axis Bank में कन्वर्ट हो जाएगा तो ऐसे कस्टमर के लिए Axis Bank का जो कार्ड है वो लेना बहुत आसान हो जाएगा। और दोस्तों यही रीजन है कि मैंने अपनी वाइफ के लिए जो है Citibank का कार्ड अप्लाई किया है। मेरे लिए ये एक तरह से बैकडोर एंट्री है Axis Bank का credit card लेने के लिए, क्योंकि जो Citibank का रिवॉर्ड्स credit card मेरी वाइफ को मिला है वो हो जाएगा Axis Bank का credit card, और जब वो हो जाएगा और जब पूरा डील कंप्लीट हो जाएगी, Citibank एग्जिट हो जाएगा और जब Axis Bank ही रहेगा, तब मुझे बहुत ज़्यादा लगता है कि मैं Axis Bank को कॉल करके एक इक्विवेलेंट माई जोन या इस तरह का कोई भी कार्ड जो रिवॉर्ड्स credit card के इक्विवेलेंट है वो मैं अप्लाई कर पाऊंगा फॉर my wife, या फिर हो सकता है कि ये जो रिवॉर्ड्स कार्ड है इसी के रिप्लेसमेंट में कोई अच्छा कार्ड Axis Bank का मिल जाए। सो ये बहुत बड़ा रीजन है क्योंकि बहुत लोग पूछते हैं कि Citibank इतना पब्लिसिटी कर रहा है बट अब Citibank का credit card अप्लाई करने का क्या फायदा है। दोस्तों Citibank का credit card अप्लाई करने का ये फायदा है, अगर आपको Axis Bank के कोई कार्ड नहीं मिल रहे या Axis Bank के अच्छे कार्ड्स नहीं मिल रहे तो Citibank का अच्छा कार्ड लेके रख लीजिए जो बहुत ही इजीली आजकल मिल रहा है, और उस कार्ड के रिप्लेसमेंट में आपको इक्विवेलेंट Axis Bank का कार्ड मिलने के बहुत अच्छे चांस बनते हैं जब ये डील क्लोज हो जाएगी। डील क्लोज जो है बहुत जल्दी होने वाली है, मार्च 2023 का डेट जो है ऑलरेडी न्यूज़पेपर्स में आ चुका है। इसके अलावा जो रीजन है दोस्तों, Citibank का credit card अप्लाई करने पर आपको अभी थाउजेंड रुपीज का Amazon का गिफ्ट वाउचर मिल रहा है, वो भी मिल जाएगा। और दोस्तों पहले पूरे साल में Citibank कोई फी वसूल नहीं करता है, मतलब कोई ज्वाइनिंग फी नहीं है। साल के एंड में आपको जो है वो पे करना है। साल का एंड होते होते तो दोस्तों मुझे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि Citibank का जो credit card मेरे वाइफ को मिला उसका क्या होने वाला है। अगर मुझे डिजायर्ड आउटकम मिला Citibank के अगेंस्ट में, मुझे Axis Bank का कोई अच्छा credit card मिला तो ठीक है, वरना मेरे पास हमेशा ऑप्शन रहेगा उस कार्ड को क्लोज करने का। सो ये सारे रीजन है कि Citibank का credit card अभी भी अप्लाई किया है और अभी भी एक अच्छे रीजंस बनते हैं Citibank का credit card अप्लाई करने के। और Axis Bank का अगर आपको अच्छा कोई credit card नहीं मिल रहा है तो Citibank का credit card आपको सपोर्ट कर सकते हैं Axis Bank का एक अच्छा credit card अगले छह महीने में पाने का। Citibank का कार्ड अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। और वहां से अप्लाई करने पर आपको थाउजेंड रुपीज का Amazon का वाउचर भी जो है वो मिलेगा अगर आपने पहले साठ दिनों में फाइव थाउजेंड रुपीज या उससे ज्यादा का स्पेंड किया तो। सो दोस्तों ये था Citibank के credit card business का Axis Bank के ट्रांजिशन में जो मेरा व्यू है। दोस्तों मैंने इसमें जो भी बताया वो पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन के बेसिस पे मेरा जो अंडरस्टैंडिंग है वो मैंने शेयर किया, बट मुझे जो है अपने एक्सपीरियंस अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे वही लग रहा है। आपका कोई डिफरेंट व्यू है तो कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिए। कोई और क्वेश्चन है, क्लैरिफिकेशन आप लेना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.